जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन जनवरी और चार जनवरी 2020 के कुंभ राशिफल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहने वाले हैं, जानेंगे आपके बारे में इन दो दिनों के सब कुछ विस्तार से कि इन दो दिनों में आपकी दिनचर्या कैसी होगी, आपका प्रेम संबंध कैसा होगा, शिक्षा कैसी होगी, करियर कैसा होगा, कहाँ सफलता मिलेगी, कहाँ सावधानी रखनी है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक नहीं किया है और हमारे चैनल से जुड़ जाएं। साथ ही घंटी के बटन को दबा दें ताकि इससे हमारी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों जान लेते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि होगी, नक्षत्र क्या होंगे और योग क्या बनेंगे। तो तीन जनवरी की बात करते हैं, शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि है और उत्तर भाद्रपद नक्षत्र रहेगा। उसके ये सुबह साढ़े सात बजे तक है, उसके बाद रेवती नक्षत्र लग जाएगा जो बहुत अच्छा नक्षत्र माना जाता है। इस दिन परिग और शिव नाम के योग बन रहे हैं। ये शुक्रवार का दिन है और सूर्य जो है धनु राशि में चल रहे हैं, चंद्रमा मीन राशि में है पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में। चार जनवरी की बात करते हैं। चार जनवरी शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि है, रेवती नक्षत्र है और शिव नाम का योग बन रहा है। ये शनिवार का दिन है और सूर्य जो है धनु राशि में है। चंद्रमा सुबह तक मीन राशि में ही रहेंगे, उसके बाद मेष राशि में प्रवेश करेंगे। तो अब इन्हीं ग्रह नक्षत्रों के आधार पर हम जानेंगे कि ये जो दो दिन है ये किस तरह से आपके लिए विशेष रहने वाले हैं। तो दोस्तों चंद्रमा की स्थिति तो आपके लिए बहुत ही शुभ बनी हुई है क्योंकि चंद्रमा आपके दूसरे भाव में बैठे हैं और यहाँ चंद्रमा अपनी पावरफुल स्थिति में है और यहाँ जो चंद्रमा का प्रभाव है वो आपके लिए बहुत शुभ बना हुआ है, आपके धन के लिए, आपकी वाणी के लिए। आपकी जो वाणी होगी वो इन दो दिनों में बहुत ही मधुर वाणी होगी, सौम्य वाणी होगी, यानी आप प्रेम से सबको अपनी तरफ आकर्षित कर सकते हैं। आपकी वाणी यहाँ मधुर रहेगी और धन के भाव में चंद्रमा है और यहाँ धन के भाव में ही चंद्र और गुरु की युति भी हुई, जो कि दो दिन तक गजकेसरी योग बनाया, दो जनवरी और तीन जनवरी। तो ये आपके लिए, आपके कार्य क्षेत्र के लिए बहुत अच्छी सफलता का समय है। मेहनत करने पर लाभ की प्राप्ति ज़रूर होगी, मेहनत करने पर कामों को पूरा ज़रूर कर पाएंगे और किसी बात के लिए आपको सराहना भी होगी, यानी किसी बात को लेकर आपकी ज़बरदस्त सराहना भी होने वाली है। आपके पद में वृद्धि के योग भी बने हुए हैं। आमदनी में बढ़ोतरी होने के सुखद संयोग आपके लिए यहाँ बने हुए हैं। आप इस समय अपनी जो ज़रूरी चीज़ें हैं, सुख सुविधाएं की चीज़ें हैं, उन पर भी खर्च करने वाले हैं, जो आपके लिए बड़ा खुशी का अनुभव देंगी। तो जीवन को आनंदपूर्वक आप जिएंगे, परिवार की सारी खुशियों को बखूबी निभाएंगे और आपकी वाणी में प्रेम बढ़ेगा। इस समय आप बाहर घूमने फिरने का मौका आप बिल्कुल नहीं खोना चाहेंगे। हो सकता है इन दिनों आप छुट्टी पर भी चल रहे हों, आप अपनी वैकेशन भी अच्छे मज़े से बिता रहे हों। तो बहुत अच्छा ये समय है जो आपके जीवन में खुशियों की बारात, खुशियों की बरसात एक तरह का लेकर आया है। तो पारिवारिक जीवन, आर्थिक जीवन सभी के लिए बहुत अच्छा समय है ये। इस समय में आप कुछ काम भी शुरू कर सकते हैं और कोई भी आप काम करते हैं उसमें आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। दोस्तों के साथ बाहर कहीं घूमने जाने का अवसर भी आपको मिल सकता है। अगर आपने विदेश के लिए कुछ नौकरी के लिए अप्लाई किया हुआ है तो वहाँ से आपके लिए कोई अच्छा ऑफ़र भी आ जा सकता है। आपको किसी प्रोजेक्ट के लिए किसी से मदद भी मिल सकती है। आप किसी प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं या आपने कोई ऐसी योजना बनाई है तो उस पर किसी की आपको मदद मिल सकती है, जो बहुत ही अच्छा आपके लिए रहेगा। जो छात्र विज्ञान के क्षेत्र में रुचि रखते हैं, उनके लिए आज का दिन बहुत ही बेहतरीन दिन साबित होगा। आज आपको अपनी हर प्रोजेक्ट में या परीक्षा में बेहतर परिणाम देखने को मिलेंगे। यानी ये जो ग्रहों की स्थितियाँ हैं, ये आपके पक्ष में रहने वाली हैं। आपके साथ इन दो दिनों में सब कुछ अच्छा ही अच्छा होगा और चार जनवरी को चंद्रमा आपके तीसरे भाव में आ जाएँगे, मेष राशि में, और यहाँ ये आपके पराक्रम का भाव होगा। पराक्रम भाव में चंद्रमा बैठेंगे तो आपके लिए ये समय भी अच्छा रहने वाला है। इस समय अगर आपको लगता है कि आपको किसी की मदद की ज़रूरत है किसी भी तरह की, तो आप अपने दोस्तों से, अपने रिश्तेदारों से मदद मांगने में बिल्कुल भी ना हिचकिचाएँ। मदद मांगें, करीबी रिश्ते विश्वास और आपसी समझ पर ही आधारित होते हैं। अगर मदद की ज़रूरत है तो आगे बढ़कर मदद मांगें और जब आप उस मदद से अपने कार्य को पूरा कर पाएँ तो उन्हें धन्यवाद देना भी ना भूलें, क्योंकि जो सहयोग आप एक दूसरे को देते हैं उससे रिश्ते और अधिक मजबूत होते हैं। जितनी आसानी से आप सबकी मदद कर देते हैं, उतनी ही आसानी से लोग भी आपकी मदद करने को आगे बढ़ कर आएंगे। तो ऐसी चीज़ों के बारे में आप बहुत ज़्यादा सोच विचार किए बगैर आगे बढ़ने की कोशिश किया करें, पहल करने की कोशिश किया करें। अगर आप किसी करियर के बारे में सोच रहे हैं, कुछ नया करने के बारे में सोच रहे हैं, तो उसके बारे में आप कुछ लोगों से सलाह मशवरा ज़रूर लें। दोस्तों के साथ आप बैठ सकते हैं या अगर आपको लगता है कि आप किसी और व्यक्ति से सलाह मशवरा करना चाहते हैं तो ज़रूर करें। वो अप, अपने आ, आपके लिए हित की बातें ही बताएगा, आपको अच्छी सलाह ही देगा। तो इस बात को लेकर ज़रूर बात करें। अंत में आपको लाभ ही मिलेगा और आपके लिए ये डिसीज़न लेना भी अच्छा रहेगा कि आपका डिसीज़न जो है वो सही है या नहीं। इसलिए राय लिए बगैर आप कुछ भी नई चीज़ या नई शुरुआत ना करें। आज आप कुछ भुगतान कर सकते हैं, यानी आप किसी को पैसे आपको आज देने पड़ सकते हैं और अपने कामों को पूरा करने के लिए भी आज आपके लिए पर्याप्त समय भी होगा। आज आप अपने कामों को पूरा करने के लिए बहुत प्रयत्नशील रहेंगे। रुकावटें बिल्कुल नहीं आने वाली हैं, रुकावटें समाप्त होने वाली हैं और किसी मंदिर में भी आज आपको जाने का मौका मिल सकता है। यानी मंदिर वगैरह में जाने का भी योग आपके लिए बना हुआ है, जहाँ जाकर आपके मन को शांति मिलेगी। तो ऐसी चीज़ें जीवन में आती हैं तो बड़ा अच्छा होता है, क्योंकि मन की शांति सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है। ये समय आपके बच्चों के साथ बिताने के लिए भी अच्छा समय रहेगा। आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में आप, आपका जो व्यवहार है वो बेहद अच्छा रहेगा, यानी आप सबसे खुशी से मिलेंगे और आपकी वाणी में भी मधुरता रहेगी, तो समय बेहद अच्छा आपके लिए रहेगा। इस समय आपके लिए नए कार्य के प्रस्ताव आपको मिल सकते हैं और वाहन सुख की प्राप्ति का योग तो आपके लिए बना ही हुआ है। इस महीने में आप आठ जनवरी तक आपके लिए वाहन का सुख का बड़ा ही प्रबल योग है, तो आप कभी भी इस सप्ताह में वाहन सुख प्राप्त कर सकते हैं। जो आपके रुके हुए कार्य थे उनमें आपको प्रगति होती हुई भी निश्चित तौर पर दिखाई देगी, यानी आपके जो पैसे आने के मार्ग हैं वो आपको खुलते हुए नजर आने वाले हैं। अब बात करते हैं आपके पारिवारिक जीवन, प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के बारे में। तो आप एक चीज़ हमेशा याद रखें कि घास की दूसरी तरफ हमेशा हरियाली नहीं होती है, खासकर प्रेम के मामले में। अगर आप आज किसी दूसरी तरफ आकर्षित हो जाते हैं, आप प्रलोभित हो जाते हैं, तो ठंडे दिमाग से ज़रूर अच्छी तरह से सोचें और अपने पार्टनर की खासियतों को याद करें। आप उसी रास्ते को चुनें जो आपकी ज़िंदगी की लंबी दौड़ में आप दोनों के लिए बेहतर हो। तो एक तो आपको वफादारी यहाँ इस वर्ष नए साल में आपको वफादारी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आप अपने साथी की तरफ वफादार रहें, क्योंकि इस वर्ष में शनि आप पर हैं और शनि की साढ़े साती भी शुरू हो रही है, तो यहाँ आपको लॉयल रहना पड़ेगा। अगर आप इस समय किसी अवैध रिश्ते में फंस जाते हैं या आप ऐसी चीज़ों में फंस जाते हैं तो आपके लिए ये अच्छा नहीं होगा और इसकी वजह से आपको कई तरह की हानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो सबसे पहले तो आपको लॉयल रहने की यहाँ ज़रूर कोशिश करें और रहें भी, अगर आप अपने जीवन में सब कुछ अच्छा पाना चाहते हैं। शिक्षा की बात करें तो शिक्षा के क्षेत्र में आज जो विज्ञान से जुड़े छात्र हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा समय ये रहने वाला है। बाकी बच्चों के लिए भी ये समय आपके लिए अच्छा ही रहेगा। और अब हम बात कर लेते हैं आपके स्वास्थ्य के बारे में। तो आप आज के दिन थोड़ा सा सावधान रहें अपने आ, किसी भी अगर आप वाहन से कहीं जाते हैं, ख़ास तौर से जो टू व्हीलर वाहन है उसको चलाते समय आपको निश्चित तौर से सावधानी बरतनी होगी, क्योंकि ये समय आपके लिए सावधानी भरा होना चाहिए।
और आपको खुद पर ज़्यादा ध्यान देने की भी आवश्यकता होगी। कोशिश करें कि आप कोई ऐसा काम ना करें जिसमें शारीरिक मेहनत ज़्यादा हो, क्योंकि इस समय शारीरिक मेहनत आपके लिए सही नहीं है। और बाद में आपको ये सोचने से अच्छा कि ऐसा ना करते तो अच्छा होता, तो पहले ही खुद को सुरक्षित कर लें। यातायात के सभी नियमों का पालन आपको करना है, वाहन आपको सावधानी पूर्वक चलाना है और मशीनरी का या इलेक्ट्रॉनिक्स चीज़ों का आप इस्तेमाल करते हैं तो उन पर, उनको इस्तेमाल करते समय आपको ध्यान रखना है। तो स्वास्थ्य के प्रति तो आपको सचेत यहाँ रहना होगा। खासतौर से तीन दिसंबर के, तीन जनवरी के दिन आपको यहाँ सावधानी रखनी होगी। तो दोस्तों, ये जाना हमने तीन और चार जनवरी का कुंभ राशिफल। अगली वीडियो में मिलेंगे अगले दो दिन के राशिफल के साथ। तब तक हमारी इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।